तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि Ubuntu में आप गूगल क्रोम को इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं सो सबसे पहले the first process is to go to the Google Chrome official site here is the link that you need to go and here download chrome click on that and this will download one file which is called 64 bit.dep after accept and install your file will be downloaded here then come at this place and double click on that don't extract right तो यहां पर आपको double click करना है double click करने के बार जैसे ही install हो गया install होने के बार यहां पर आप double click कीजिए जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर इसे मैं दिखाता हूँ आपको कि double click करने के बार एक option आएगा कि आप जो है install कर सकते हैं Google को यहां पर देख सकते हैं Google Chrome Stable install का option आया इस पर click कीजिए install कीजिए यह बहुत ही simple है अगर आप command line से install करना चाहते हैं सबसे पहले आपको यह run करना पड़ेगा यह w get यह क्या है कि इस website के through इस same file download होता है और download होने के बाद same file जो मैं ऐसे GUI के माद़ियम से download किया यहां से भी download आप कर सकते हैं तो यह जो है यहां से पहले download होगा download होने के बाद यह जो है dpkz यह जो है उसको package को यह जो है एक तरह से extract ही करता है यह package को यहां पे read करेगा इस package के माद़ियम से अगर अगला command अगर हम यह चलाते है sudo apt-get install minus f means forcefully तो क्या होगा कि हमारा software जो है जो Google Chrome है वो forcefully install हो जाएगा तो देखिए यहां पे जो है error आया था install नहीं हुआ था but second time मैं जो है इसको किया तो यह error नहीं आया first time क्यों नहीं आया क्योंकि मैं इसमें open किया था तो यह वाला चीज मेरा open था तो इसको आप close कर दीजिएगा और उसके बार अगर install किजिएगा क्योंकि GUI में यह पाहले से detect कर लिया कि पाहले से मैं जो है install कर रहा हूं इसके माद्यम से जो की एक option आ रहा है download करने का install करने का sorry तो यह जो है process है but आप यह command कर दीजिए उसके बाद and आपका download हो जाएगा और आप Windows की प्रेस कीजिए Windows की प्रेस करने के बाद यहाँ पर type कीजिए Google यह Google Chrome आ गया तो मैं इसको Google Chrome को open करके मैं दिखाता हूं कि Google Chrome मेरा successfully installed हो चुका है जो की मेरा stable version है Google Chrome का